इसलाम की सबसे बड़ी देन जो इस देश के 90% मुसल्मानों को नहीं पता है। गाइडेंस इतनी जबर्दस है। ये जो मुझे पत्थर मार रहे हैं न किसी दिन यही हमारे पैरोकार होंगे। आपको इन से सीखने का मन नहीं करता। बहुत महान था एक बार आस्मान में से उंगली टाल के छेद कर दिया था। आज सबसे ज़्यादा एजुकेशन में हिंदुस्तान में कौन पिछड़ा। मुसल्मानों बुनियादी दिक्कत है जिस पर लोग जा नहीं रहें। इसलाम की सबसे बड़ी देन जो इस देश के 90% मुसल्मानों को नहीं पता है। राजनीती में इसलाम की सबसे बड़ी देन, राजनीती में, नहीं पता। वो है, Enlightened Aristocracy। यह इसलाम की सबसे बड़ी देन है, Enlightened Aristocracy। और इसमें दो नाम इतने महान हैं, एक अल-हारून और दूसरा उसका बेटा अल-मामून। सार पढ़िये कभी इनके बारे में, 90% मुसल्मान औरंग जेव का नाम जानते हैं। इननों का जानते हैं। औरंग जेव बड़ी आदमी था, चच्चा थे तुम्हारे ना। महान आदमी था, बहुत महान था, एक बार आसमान में इसे उंगली टाल के छेद कर दिया था, बाद में नासा वालों ने भरा। इन्होंने एक डिपार्टमेंट बनाया सर, बगदाद में बैतुल हिकमत। पर मुसल्मानों से कुछ बोल दो, नाराज हो जाते हैं, संगी है, संगी है, संगी है, हाँ, बैतुल हिकमत, सबको भुलाया है सर, पूरी दुनिया के विद्ध्वानों को, ये इसलाम की राजनीती को सबसे बड़ी देन है, कैलिफ सिस्टम, जो आदमी ये लाइटन होगा वो स्पिरिच्वल हैड होगा, और वही पॉलिटिकल हैड होगा, हजरत अभू बकर, हजरत उमर, उमर साब की कहानिया सुनो से, मुसल्मान इसी को भूल गया, नहीता चुनो सर, तुम दलित नेता चाहते हो ना, दलित नेता चुनो, अंबेटकर जैसा चुनो, कोई आर हार भाषनी का इती हास, लिटरेचर में, साइस में, काँजूसन, काँजूस, डव्लोप्मेंट में, क्वोशन, पावर्टी में काँडिबूशन नहीं, नहीं वो, ओर 2018 में आयें, कि 2014 में उससे पहले की कंडीशन देख लो सच्चर का मेटी की रिपोर्ट है रहा नहीं वह आप नहीं समझ पाएंगे कि और 1870 में एक किताब आई हिंदुस्तान में दा इंडियन मुसल्मान बड़ी इंपॉर्टन किताब दा इंडियन मुसल्मान और इस किताब जो है इस किताब ने कहा कि 80% मुसल्मान इस देश में पिछड़े हुए हैं गरीब है 80% 1870 में तब तो आरेस नहीं थी तब तो मोदी नहीं था तब तो बीजेपी नहीं थी बारासो छे से लेकर कि 707 भारत में राजगोन है मुसल्मान इलतुतमेश बल्बन अलाउद्दीन खिल जी मुहमब बीन तुगलग फिरोशा तुगलग बाबर हुमायू अकबर जहांगीर शाह जहां औरंग्जेप तो यह कैसे हो गया मैंने बड़े सारे मुस्लीम इंट्छिलों से सवाल किया मुला नहीं सब्सक्राइब नहीं नहीं वह जो है वह कुछ दूसरा मस्ला है जान पाइन नहीं कैसे हो गया तब तो यह लोग थे नहीं कि यह कैसे हो गया कि इसका मतलब कोई बुनियादी दिक्कत है जिस पर लोग जा नहीं रहे हैं यह मक्सद है मेरा आपको इस कहानी सुनाने का कि यहां पर तो सर मुसल्मान चाह चाहे हैं फिर अस्य प्रतिशत गरीब पिछले क्यों कोई तो बुनियादी वजय होगी सर इतना बड़ा यह बिंदी देख रहे हैं इतना बड़ा इस्राइल और इतना बड़ा अरब वर्ल्ड सर आपको शायद ही बिंदु दिखा ही बड़ रहा हो इतना बड़ा इस्राइल और इतना बड़ा अरब वर्ल्ड दुस्साहस देखिए इनका आपको यह आकर्शत नहीं करता आपको इनसे सीखने का मन नहीं करता कि गाली देना किसी समस्या का समधान नहीं है ह। हमारे बड़े सारे मुस्लिम भाई है उनको मैं देखता हूं किसी तुराइग गाली देने लगते हैं कि तारिक फटेश्य चोर अच्छा क्यों और का एज़ेंट हैं अच्छा कि हिंदुस्तानियों का एज़ेंट है तो क्यों नहीं बहस करते यह से जाकर कि तुम्ह करोड़ 현ir क। कि उसको थाबिट करो कि तुम गलत हो कि उसको बुलाओ lira किसी मजलिस में उसके तरकों को काटो नहीं नहीं वो शैतान का आद्मी है शैतान इबलीस का आद्मी और जब भी तुम किसी को गाली देते हो तो एक बात तुश्पस्थ हो जाती है कि तुम उससे मुकाबला करने में सक्षम नहीं हो वेरेवर यूर अब्यूजिंग समवन तुम उनके गुलाम हो पूरे दुनिया की अर्थव्योस्ता यहूदियों के हाथ में है सर इसना आल रिजर्वार होते हुए तुम उनके गुलाम हो तुम पूर के वार में मारा शिक्स डेज वार में मारा तुम्हारे घर में घुशकर तुम्हारा बेड़ा उला देते हैं सुइस कैनाल पर कपज़ा कर लेते हैं इजिप्ट की एयर फोर्स पूरी उड़ा देते हैं तुम्हें यह चीज आश्चर नहीं करती बस गाली ही देते हो कि इसलाम की सबसे बड़ी राजनीतिक देन है एनलाइटन्ड अरिस्टोक्रेसी उसमें जिन्ना जैसे लोग कहीं नहीं बैठते सर वो बैठते ही नहीं इसलाम की जो सबसे बड़ी राजनीतिक देन है वो है एनलाइटन्ड अरिस्टोक्रेसी और सर इसलामिक स्टेट ने इतनी उन्वेस्टियां खोली इतनी वाल्ड फेमस सर पांच शे नाम तो मैं आपको गिना देता हूँ बगदाद, काईरो, बार्सलोना, सवाइल, डेमस्केश यह सब फेमस इसलामिक उन्वेस्टियां थी रेनेसांस की जो प्रस्टभूम बनी न सर वो इन ही उन्वेस्टियों में बनी सर इन उन्वेस्टियों में पढ़ने के लिए लोगों का सपना होता था कि हम इन उन्वेस्टियों में पढ़ें अगर इसलाम का इतिहास देखा जाए सेंचुरी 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 और सुप्रियम अचीवमेंट जर गाइडेंस इतनी जबर्दस अलाइटन अडिस्टोकरसी तराम एलाइटन है मुहमद अलाइटन है गुरगोविन सिंग अलाइटन है और अगजव ने पूचा आप संथ हैं आपने हथियार उठा लिया क्यों और यह आप डाड़ी और बाल क्यों रखते हैं बोले-बड़े सन्यासियों की तरह भोले हम सेंट वारियर्स हैं हम धर्म के लिए लड़ते हैं धर्म मतलब सिखिजम नहीं धर्म मतलब मानवता इसलाम जब पैदा हुआ पूरी दुनिया में अंधेरा था पूरी दुनिया में आपको भी इसलाम की हिस्ट्री पड़ो यौरप और तें जलाई जा रही थी विच हंटिंग के नाम पे विच हंटिंग हिंदुस्तान सती परता चीन में तो लड़कियों को ऐसे ही मां डालते पूरी दुनिया में अंधेरा और उस अंधेरे में मुहमद साहब लेकर खड़े हुए इसलाम प्रेम मैसेज हुजूर्साब गुजरते थे एक रास्ते से कोई महिला उनके उपर डेली कूड़ा फेकती थी हमारे आपके उपर फेकते हम तो गोली चला दे तुरंत कि वह कोड़ा फेको के वो भी हम हम मतलब मैं वाजी राम के टीचर इतनी अवकात तुम्हारी कि पैगंबर कि पैगंबर कि हम तो उसके सामने कुछ है ही नहीं पैगंबर कि मालिक का सीधा हाथ है उस आदमी के सर पर एक दिन उस महिले ने कोड़ा नहीं फेका वो मकान के अंदर गए पता किया कि महतरमा कहा है पता चला बिमार है गए हाल चाल पूचा कहा मालिक से दुआ करूँगा कि आप जल्दी ठीक हो जाए यह है यह हम से लोग पूछते हैं मैं मेडिवल इंडिया पढ़ाता हूँ ल मुसलमान इतनी उचाई पे कैसे थे इस पेन से लेकर चायना सी केश्वियन से लेकर हिंदुस्तान पूरे इलागे में मुसलमानों कर प्वा किव हो क्यों कि वह अपने उस व्क्त प्रगंबर को समझते थे कि जीतने की सद्धान्थ क्या है जीतना तलवार से नहीं तलवार से तो लूटा जाता है चोड किस छीज को इस्तमाल करता है तलवार का यह मैसेज है मैसेज इकरा शब्द फैजल साब ने लिया कि सर हम तो अपनी इंस्टिटूट का नाम इकरा रखेंगे मैं ने का बिल्कुल मैंने कहा इन्हों नमसे पूचा कि हम इस्टिटूट का नाम क्या रखे हमने का एकरा रखो बड़ा अंधेरा है दुनिया में एकरा मतलब पढ़ो आज सबसे ज़्यादा एडुकेशन में हिंदुस्तान में कौन पिछड़ा मुसल्मान पैगंबर हमारा कह रहा है हमारा वो हम सब के पैगंबर है किसी खास विशेस के नहीं है वो कहता पढ़ो समझो तैफ शहर का नाम सुना होगा काफी लोग बैठे हो तैफ वहां के लोग हुजूर साब को पत्थर मारते गाली देते जिपराईल साब ने हुजूर साब से कहा कि कहो तो तैफ शहर दो पहाड़ों के बीच पे है तो उन्होंने हुजूर साब से कहा कि कहो तो दबा दू अर्व नहीं कि जाने दो कि यह लोग यह कि यह जो मुझे पत्थर मार रहे न कि किसी दिन यही हमारे पैरोकार होंगे